Hello guys, welcome back to my YouTube channel Mr and Mrs Sharma. तो आज मैं आ गई हूँ फिर से एक नई रेसिपी लेके। आज हम बनाने जा रहे हैं दाल मखनी। तो इसके लिए हमें चाहिए सबसे पहले काली मसूर की दाल, जो कि मैंने ले ली है एक कटोरी। इसको हम कुकर में डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से धुल लेंगे। तो दाल मैंने धुल ली है। अब हम इसमें डालेंगे पानी, दो कप पानी डालेंगे इसमें हम। और बॉईल करने के लिए अब इसमें एक चम्मच नमक डाल के इसमें हम छः से सात सीटी लगाएंगे। तो जब तक हमारी दाल पकेगी तब तक हम तड़के की तैयारी कर लेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने तीन प्याज लिए हैं, दो हरे मिर्च, अदरक, लहसुन और दो टमाटर। तो ये देखिए दाल में हमारी सीटी लग रही है। और ये सारी सब्जियों को मैंने बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लिया है। अब इन, इन सबको चॉपर में डाल के अच्छे से चॉप कर लेंगे। आप चाहें तो मिक्सर से फाइन पेस्ट भी बना सकते हैं। तो देखिए मैंने ये टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट बना लिया है। और अब इसे में हम प्याज, लहसुन और अदरक को भी अच्छे से चॉप कर लेंगे। तो देखिए हमारा ये भी चॉप हो चुका है। अब हम कढ़ाई को गैस पे रख के गरम करेंगे। तो इसके लिए मैंने बटर यूज़ किया है। आप चाहें तो तेल, घी जिसमें भी बनाना चाहें आप बना सकते हैं। तो जैसे हमारा बटर मेल्ट होगा, तो बटर हमारा मेल्ट हो गया, हम उसमें ज़ीरा ऐड करेंगे, दो तेज़ पत्ते ऐड करेंगे। और थोड़ा सा हींग का पाउडर ऐड करेंगे। जीरा जैसे हमारा लाइट ब्राउन हो जाएगा, इसमें हमारे चॉप किए हुए प्याज लहसुन डाल देंगे हम और इसे अच्छी तरह से लाल होने तक भूनेंगे।
जब तक हमारा प्याज लहसुन अच्छे से लाल हो रहा है, तब तक हम दाल को देख लेंगे। तो देखिए, दाल में मैंने छः से सात सीटी लगा दी है और दाल हमारी अच्छी तरह से पक चुकी है। तो हमने इसे तीन से चार मिनट पका लिया है। अब इसमें हमारा टमाटर का पेस्ट ऐड कर देंगे। इसे हम दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह से भूनेंगे। तो मैंने टमाटर डाल के अच्छे से दो से तीन मिनट तक पका लिया। अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे जिससे कि मसाले अच्छी तरह से पक जाएँ। और ये देखिए हमारे मसाले अच्छी तरह से पक रहे हैं। अब मैं इसमें ये घर का बना हुआ गरम मसाला आधा चम्मच ये ऐड कर इसको ढक के दो से तीन मिनट तक और पकाएंगे हम। तो अब मैंने इसमें दाल ऐड कर दी है और दाल ऐड करने की क्लिप मेरे से डिलीट हो गई। अब मैं इसमें डाल रही हूँ कस्तूरी मेथी। और अब मैं इसमें ये दूध की निकली हुई मलाई डाल रही हूँ। आप चाहें तो क्रीम भी डाल सकते हैं। और इसी के साथ हमारी दाल मखनी बनकर तैयार है। और अब मैं इसमें फ्रेश हरी धनिया पत्ती ऐड करूँगी और हमारी दाल बनकर तैयार है। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching.